हेलो दोस्तों, phd का एक नया नोटिफिकेशन स्टार्ट हो गया है जो कि iit Patna से है। दोस्तों काफ़ी लोग इसका इंतजार कर रहे थे। दोस्तों इन्होंने दो तरीके से आवेदन मांगा है। तो सबसे पहले देख सकते हैं कि phd admission जनवरी 2025 सेशन के लिए, स्प्रिंग सेमेस्टर के लिए। दोस्तों ये नॉर्मल जो आवेदन आप वेट करते हैं वो वही है। दूसरा ज्वाइंट phd programme के लिए है जो कि पार्टनरशिप ही प्रोग्राम है जो कि लिनकॉल्न यूनिवर्सिटी कॉलेज मलेशिया के साथ में है। तो दोस्तों हम सिर्फ पहले वाला देखेंगे, तो पहले वाला आपको दिखा देते हैं हम। तो दोस्तों ये इसका नोटिफिकेशन है जनवरी 2025 स्प्रिंग सेमेस्टर के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने डिपार्टमेंट बताए हैं, उसके साथ में ही रिसर्च एरिया बताए गए हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी सारे यहाँ पर डिपार्टमेंट रहने वाले हैं। तो केमिकल एंड बायोकेमिकल इंजीनियरिंग, जिसके अंदर की काफ़ी सारे रिसर्च एरिया दिए गए हैं। हम सिर्फ आपको डिपार्टमेंट दिखा देते हैं। Chemical and biochemical engineering, chemistry, जिसके अंदर inorganic, organic, physical, civil and environmental engineering, computer science and engineering, electrical engineering, humanities and social science, जिसमें कि English, geography, sociology, linguistic, human resource and organisational behaviour, applied psychology, economics, intellectual property rights, mathematics के अंदर भी काफ़ी सारे हैं। ऐसे ही mechanical engineering, metallurgical and material engineering, physics. तो दोस्तों आगे यहाँ पर इन्होंने कैटेगरी बताई है एडमिशन के लिए। तो एडमिशन की कैटेगरी भी काफ़ी सारी है। तो यहाँ पर पहले कैटेगरी जो बताई गई है वो है रेगुलर एंड फुल टाइम। तो रेगुलर एंड फुल टाइम के अंदर यहाँ पर इंस्टीट्यूट फेलो बताए गए हैं, तो जिसके अंदर की काफ़ी सारे हैं जो कि फुल टाइम करना चाहते हैं अपनी डिग्री। इंस्टीट्यूट फेलो के अंदर इन्होंने बताया है कि जिसके पास में B E, B tech, B S, M S C, M A, M B A, M C A या इसके इक्विवेलेंट डिग्री है वैलिड गेट स्कोर के साथ में, जो कि प्रिस्क्राइब जो ही कट ऑफ है तो वो उसके साथ में हो या नेट क्वालिफिकेशन हो तो वो इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। यदि कोई C F T I institute से है eight point zero C G P I से, तो उनको गेट की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो ये लिखा हुआ है। और यदि किसी के पास में M E, M tech, M Phil या इसकी इक्विवेलेंट डिग्री है गेट स्कोर के साथ में, जो कि पाँच साल से ऊपर का नहीं होना चाहिए गेट स्कोर या नेट क्वालिफिकेशन, तो वो भी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पर प्रिस्क्राइब दी गई है, तो आप देख लीजिएगा। आगे दूसरी कैटेगरी जो और बताई गई है इसी के अंदर ही, वो है रिसर्च फेलो जे आर एफ और एस आर एफ, जिसके पास में किसी कोई फंडिंग एजेंसी से फेलोशिप है, जैसे कि C S R, U G C, D B T, N B H M, D S T, inspire, तो वो भी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। और दूसरी कैटेगरी जो बताई गई है वो प्रोजेक्ट स्टाफ बताई गई है। तो किसी जो कोई किसी प्रोजेक्ट स्टाफ है किसी भी आर एन डी यूनिट के अंदर iit Patna के अंदर ही रजिस्टर्ड हो, तो वो भी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। उनके पास में ये लगभग दो साल तो होने चाहिए, टू इयर्स। और दोस्तों उनके पास में गेट का जो क्वालिफिकेशन है वो पाँच साल से पुराना नहीं होना चाहिए, तो वो भी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से कैटेगरी बताई गई है। आगे स्पॉन्सर्ड फुल टाइम कैटेगरी बताई गई है। यदि कोई R N D organisation academy institution से स्पॉन्सर्ड वगैरह है पी एस यू वगैरह से, तो वो भी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। इसके अंदर वर्क एक्सपीरियंस चाहिए होता है टू इयर्स का, तो ये आप देख लीजिएगा। और एम्प्लॉयड एंड पार्ट टाइम के लिए भी आवेदन मांगा गया है, तो उसके अंदर भी देख लीजिएगा, काफ़ी सारे अलग अलग हैं। और एज लिमिट यहाँ पर दी गई है कि एज लिमिट है इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। B tech, B S, M B, M S C, M A, M C, M B और बत्तीस साल से एम एस, एम फिल वगैरह से नहीं होनी चाहिए। और फाइव ईयर्स का यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया जाएगा S C, S T, O B C, women candidate और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को। मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी बताई गई है, जैसे कि यहाँ पर प्रोग्राम के हिसाब से बता दी गई है कि PhD इन इंजीनियरिंग और साइंस के अंदर जो आवेदन कर रहे हैं उनके पास में यदि कोई एम टेक और एम ए डिग्री ले रखा है इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में तो उनको six point five C P I होना चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क्स। और बैचलर डिग्री यदि इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के अंदर है रेलेवेंट ब्रांच के अंदर तो उनको मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए, six point five C P I. और ये मास्टर डिग्री साइंस के अंदर है, रेलेवेंट के अंदर है, तो सिक्सटी परसेंट मार्क्स इसके अंदर भी होने चाहिए। ऐसे PhD इन साइंस के अंदर मांगा गया है कि एम फिल डिग्री या मास्टर डिग्री आपकी साइंस के अंदर है तो सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। तो इन सभी में PhD इन साइंस के अंदर भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स मांगे गए हैं और बैचलर डिग्री के अंदर भी सिक्सटी परसेंट ही मार्क्स मांगे गए हैं। और PhD इन ह्यूमैनिटीज़ के अंदर बताया गया है कि M Phil degree, master degree हो arts, commerce, science, management, business administration के अंदर, तो उनको भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए। ऐसे ही मास्टर डिग्री इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के अंदर हो तो उनको भी सिक्सटी परसेंट, बैचलर डिग्री हो तो उनको भी सिक्सटी परसेंट। डायरेक्ट एडमिशन की भी बात की गई है कि जिन कंट्री में B tech, B S, C F T I वगैरह से है एट पॉइंट जीरो से, तो वो भी इसके अंदर कर सकते हैं आवेदन। या master degree I I T, I S C वगैरह से ग्रेजुएट है, तो C P I, C G P A eight point five से ऊपर है, तो वो भी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट नोट भी दिया गया है यहाँ पर कि ये सी पी आई वगैरह कन्वर्ट किए जाएंगे, परसेंटेज वगैरह के अंदर रिलैक्सेशन दिया जाएगा फाइव परसेंट का, zero point five C P I का। रिजर्वेशन पॉलिसी भी बताई गई है। फाइनेंशियल सपोर्ट दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर नॉर्मली सैंतीस हज़ार रुपये मिलेंगे आपको फर्स्ट टू ईयर्स के लिए और बाकी तीन साल के लिए बयालीस हज़ार रुपये मिलने वाले हैं आपको असिस्टेंटशिप के रूप में। Withdrawal policy, health care policy वगैरह काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर दी गई है। दोस्तों जनरल ई डब्ल्यू एस और O B C non criminal के लिए एक हज़ार रुपये फीस रहने वाली है यहाँ पर। और S C, S T, P W D, women, transgender के लिए पाँच सौ रुपये फीस रहने वाली है, जो कि आपको एस बी आई कलेक्ट के माध्यम से पे करनी होगी। ये यहाँ पर लिंक दी हुई है। दोस्तों अप्लाई करने की लिंक भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको जाके अप्लाई करना है इस नोटिफिकेशन को, और ये जो प्रिंट आउट है वो आपको रख लेना है संभाल के, क्योंकि ये आगे आपको काम आएगा। और इसके साथ में आपको जो भी प्रिंट आउट के साथ में मार्कशीट सर्टिफिकेट वगैरह है, गेट नेट का सर्टिफिकेट वगैरह, और जो भी आपने पे किया है उनकी प्रिंटेड ई रिसिप्ट कॉपी जो भी ऑनलाइन है वो सभी की इंटरव्यू के वक्त पर आपको लेके जानी होगी, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। यदि आप एक से ज़्यादा के अंदर आवेदन कर रहे हैं तो आपको अलग से ही फॉर्म फिलअप करना होगा, सेपरेट फॉर्म।
और दोस्तों कोई कॉल लेटर वगैरह नहीं भेजा जाएगा आपको पोस्ट के माध्यम से, तो आपको Website पर ही चेक करते रहना होगा। सिलेक्शन जो होगा वो यहाँ पर बताया गया है कि टेस्ट और इंटरव्यू के बेस पर होगा, और जो भी आपकी परफॉर्मेंस है गेट नेट के अंदर और जो भी आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन वगैरह है उसके आधार पर होने वाला है। और इंपॉर्टेंट डेट भी बताई गई है दोस्तों कि ये उनतीस अक्टूबर से फॉर्म स्टार्ट हो गया है, बीस नवंबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। और दोस्तों आपका जो एग्जामिनेशन डेट विंडो है वो पाँच से बारह दिसंबर रहने वाला है। डेट आपका रिजल्ट की सोलह दिसंबर रहने वाली है और ऑफर लेटर आपको तेईस दिसंबर तक मिल जाने वाला है। और दोस्तों हेल्पलाइन नंबर भी दिए हुए हैं यहाँ पर और ईमेल भी दिए हुए हैं, तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। यदि कोई आपको फ़ी पेमेंट से रिलेटेड समस्या या टेक्निकल इशू है तो दोनों के ही ईमेल यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये यहाँ पर जॉइंट phd programme के बारे में बताया गया है, तो वो भी इसके अंदर भी देख सकते हैं। उसके अंदर एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, तो फोर ईयर की अंडर ग्रेजुएट डिग्री हो या टू ईयर की पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री हो, तो वो भी लगभग सेम ही है दोनों के अंदर ही। तो अब जिसमें चाहे उसके अंदर आवेदन कर सकते हैं और उसकी भी अप्लाई करने की लिंक यहाँ पर दी हुई है और उसकी लास्ट डेट भी बीस नवंबर ही रहने वाली है। भी उसकी हाईलाइट क्या है तो वो यहाँ पर बताई गई है कि आपको जॉइंट डिग्री मिलेगी, डबल डिग्री ऑप्शन है कोलेब्रेशन के साथ में, और हाइब्रिड मोड पर भी हो सकती है ये, और कैंपस इमेंस प्रोग्राम है, दोनों ही कैंपस में आप विजिट कर सकते हैं, ऐसा कुछ रहता है। दोस्तों ये है, बाकी आप नॉर्मली हमने ये बता ही दिया है आपको। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमसे Telegram पर भी जुड़ सकते हैं ऐसे ही phd से रिलेटेड नए अपडेट के लिए।